नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Savyasachi Saxena, director and owner of Neo E N T clinic, Indirapuram, Ghaziabad, also working as head of department of E N T in Fortis hospital, Noida. आज मैं आपके सामने बात करूंगा एक बहुत कॉमन समस्या जिसको बोलते हैं मुंह में छाले हो जाना या mouth ulcers. अप्रॉक्सीमेटली एक एवरेज निकाला गया है तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट ऑफ लोग हमेशा कभी ना कभी मुंह के छालों से ग्रसित रहते ही हैं। लोग बड़े कॉमन लेते हैं इस बात को, हर किसी को होता रहता है, घरेलू नुस्खे लगा लेते हैं, पानी पी लो, ये कर लो, और काफ़ी हद तक ठीक हो भी जाते हैं। थोड़ा आज इसके बारे में डिस्कस करते हैं कि what exactly are mouth ulcers और मुंह के छालों में हमें क्या करना चाहिए, कैसे होते हैं। ना muh ke chale जीभ या गाल में होने वाले कुछ म्यूकोजल ब्रीचेस होते हैं, जैसे कि हमारी जो मुंह की लाइनिंग होती है उसके अंदर कुछ ब्रीच हो जाता है तो उसको बोलते हैं अल्सर हो जाना। ये अल्सर कई तरह के हो सकते हैं। कुछ अल्सर होते हैं जो बस थोड़े दिन के लिए आए और फिर चले गए, कुछ अल्सर्स होते हैं जो आके रह जाते हैं लंबे टाइम तक के लिए, और कुछ होते हैं जो बिल्कुल पेन तो नहीं करते बट अल्सर बने रहते हैं। हर अल्सर को अलग अलग प्रकार होता है और उस पर ध्यान देने की ज़रूरत होती है। सबसे पहले बात करते हैं एफ्थस अल्सर या जो कॉमनली अल्सर होते हैं, ये कैसे होते हैं? ये आपके जीभ पे कुछ रेड रेड स्पॉट की तरह बन जाते हैं, इनके मार्जिन्स काफ़ी रेड होते हैं, थोड़ा बहुत वाइड भी हो सकते हैं और काफ़ी पेनफुल होते हैं। कॉमन कारण क्या होते हैं इनके? सबसे कॉमन कारण होते हैं पेट ख़राब होना, कब्ज़ हो जाना, किसी आपने ज़ोर से रगड़ने वाली चीज़ आपके मुंह में लग गई है, जैसे मान लीजिए कड़ा खाना आपने खा लिया, रोटी खा ली कड़ी आपने, या कुछ हड्डी चुभ गई साथ में, या कोई आपकी जो सब्जी है वो चुभ गई और वहाँ जाके उसने ट्रॉमा कर दिया और उसकी वजह से आपको छाले हो गए, ये एक रीज़न होता है। इसके अलावा टूथब्रश, अगर टूथब्रश आप बहुत कड़ा करते हैं और बहुत ज़ोर से रगड़ लेते हैं, या जीभ ही कुछ लोगों को आदत होती थी करने के लिए, वो अगर आप कर लेते हैं तो उस वजह से भी छाले हो सकते हैं। इसके अलावा एक एच पाइलोरी करके इन्फेक्शन होता है जो पेट में अल्सर करता है, वो मुंह में भी अल्सर कर सकता है। एलर्जी हो सकती है, हो सकता है आपको किसी खाने से एलर्जी हो गई है और उसके वजह से मुंह में छाले आ गए। आ, कुछ लोग एस्पिरिन और अल्कोहल का सेवन ज़्यादा करते हैं तो ये भी छालों का एक कारण होता है। इसके अलावा कुछ पेट की बीमारियां होती हैं जो वेल नोन, जिनके प्रॉपर नाम होते हैं, जैसे क्रोन्स डिजीज़ होती है, अल्सरेटिव कोलाइटिस होती है, ग्लूटेन सेंसिटिविटी होती है जिसमें सीलिएक डिजीज़ का नाम आता है, जिसमें वीट से लोगों को सेंसिटिविटी होती है, उन कारणों की वजह से भी मुंह में छाले हो जाते हैं। इसके अलावा इन जनरल आपकी इम्यूनिटी थोड़ी सी कमज़ोर हो सकती है, या फिर आ, कुछ इम्यूनिटी कमज़ोर करने वाली बीमारियां जैसे एच I we हो गई, हेपेटाइटिस हो गई, इस तरह की बीमारियां अगर आपको हो जाती हैं तो वो भी आपको परेशान कर सकती हैं और उसकी वजह से छाले निकल सकते हैं।
क्या करना होता है? जनरली मैं ये नहीं बोलूँगा कि कभी भी छाला निकला तुरंत आप डॉक्टर के पास दौड़ पड़िए, ऐसा नहीं है। काफ़ी सारे घरेलू उपचार होते हैं जो आप घर पे कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप डाइटरी रेस्ट्रिक्शंस ही कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि कुछ खाना पीना गड़बड़ हो रहा है जिस वजह से छाले हो रहे हैं तो उनको आप कट करना शुरू कीजिए। विटामिन सी इसमें फ़ायदा करता है, तो विटामिन सी युक्त जितने भी पदार्थ होते हैं, जैसे कि जो भी खट्टे प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे संतरा, मौसमी, नींबू, इस तरह की चीज़ें फ़ायदा करती हैं। ग्रीन वेजिटेबल्स बहुत फ़ायदा करती हैं, इसके अंदर ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स फ़ायदा करती हैं। फल खाना is a very good option. सेब जैसे बहुत ही अच्छा आता है, अगर आप सेब डेली खाएं बिना छिलका उतारे, अगर आप डेली सेब खाएं तो आपके muh ke chale काफ़ी हद तक फ़ायदे हो जाते हैं। पानी again is a very important factor. कम से कम सात से आठ गिलास पानी डेली पीना ही चाहिए। दो पानी पीने से दो फ़ायदे होते हैं, एक तो आपकी बॉडी को मॉइस्चर मिलता है, दूसरा जब आप पानी पीते हैं, आप डेली कुल्ला नहीं करवाते हैं हर जगह उठ के, लेकिन अगर आप पानी पीते हैं तो मुंह की क्लीनिंग होती है। जो भी गंदे वायरसेस, बैक्टीरिया या जो डेड पार्टिकल्स पड़े होते हैं या जो डेड टिश्यूज़ या गंदे पार्टिकल्स मुंह में पड़े होते हैं, वो वॉश ऑफ होके आपके पेट में चले जाते हैं और पेट सब कुछ पचा देता है, तो आपका मुंह की एक तरह से हाइजीन बना रहता है। ग्रीन टी पीना चाहिए, ग्रीन टी भी फ़ायदा करती है इसके अंदर। इसके अलावा मुंह की क्लीनलीनेस का ध्यान रखें, हर दिन में तीन से चार बार कुल्ला करें, सुबह शाम ब्रश करें। टूथब्रश भी कोशिश करिए वो वाला करें जो आपके दांतों को सुहाए। आपको अगर लगता है छाले हो रहे हैं तो थोड़ा जेंटल टूथब्रश ले लीजिए, थोड़े सेंसिटिव वाले जो टूथपेस्ट आते हैं वो टूथपेस्ट करना शुरू कीजिए। ये तो हो गए कुछ घरेलू उपचार। इसके अलावा इम्पॉर्टेंट फैक्टर ये है कि अगर लगता है कि अगर आपके छाले इसके बावजूद भी ठीक नहीं हो रहे हैं तो कुछ मैं फैक्टर्स आपको बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए दो हफ्ते से ज़्यादा हो गए छाले ठीक नहीं होने आ रहे, या छाले इतने हो गए हैं कि आपको खाने पीने में दिक्कत हो गई है, आपकी डे टू डे लाइफ जो है हैम्पर हो रही है, दूसरी कंडीशन। तीसरी कंडीशन, अगर पेनलेस अल्सर है, painless ulcer is actually more notorious because अगर वो पेनलेस अल्सर पड़ा तो आपको ये नहीं पता होता कि वो कब से पड़ा है, वो इंसिडेंटल फाइंडिंग होती है कि आपको पता चला, वो खतरा हो सकता है। या इसके अलावा कोई अल्सर ऐसा बन गया है जिसमें से ब्लीडिंग आ रही है, या कोई ऐसा अल्सर है जिसके साथ आपको डायरिया हो गया है या आपको फीवर भी आ रहा है, तो ये कोई सिस्टमिक इलनेस यानी कि कोई ओवरऑल बॉडी की कोई इलनेस सजेस्ट कर रहा है, तो इस सब केसेस में आपको डॉक्टर से मिल लेना चाहिए। इसके अलावा अगर कोई अल्सर बहुत बड़ा हो गया है जो जिस जिसके ग्रोथ मार्जिन्स लटक रहे हैं, आ, उसमें भी दिखाना चाहिए। इसके अलावा अगर आप तंबाकू, गुटखा या किसी भी तरह का एडिक्शन करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, अल्कोहल लेते हैं और अल्सर बन गया है, नहीं ठीक होने आ रहा है, तो, तो वैसे भी आप हाई रिस्क में आते हैं, आपको डॉक्टर को मिल ही लेना चाहिए। आगे क्या कर सकते हैं हम इसके लिए? अगर आप डॉक्टर को दिखाएंगे तो डॉक्टर सबसे पहले टेस्टिंग करते हैं। अगर आपको सबसे पहले ओरल एग्जामिनेशन करा जाता है, कभी-कभी एंडोस्कोप का भी सहारा लिया जा सकता है चेक करने के लिए कि मुंह से लेके गले तक क्या कंडीशन है।
अगर इन सबसे काम बन गया तो ठीक है। अगर लगता है कि नहीं इसके बाद भी टेस्टिंग की ज़रूरत है तो स्क्रेप स्मीयर होता है कि छाले के ऊपर से एक हल्का सा स्मीयर टच करके स्लाइड बना के टेस्टिंग के लिए भेज देते हैं। अगर लगता है कि छाला थोड़ा डीप है तो उसके अंदर से छोटा सा टुकड़ा निकाल के टेस्टिंग के लिए भेज सकते हैं, जिसको बोलते हैं बायोप्सी करना। आराम से लोकल में हो जाती है, लोकल एनेस्थीसिया में हो जाती है। जीभ में हल्का सा सुई लगा के सुन्न कर देते हैं और आराम से टेस्टिंग के लिए भेज दिया जाता है। चार से पाँच दिन में रिपोर्ट आ जाती है। इलाज पर आ जाएं। अगर इलाज पर आते हैं तो शुरू में आपको लगाने के लिए ऑइंटमेंट दिए जाते हैं। दो तीन तरह के ऑइंटमेंट होते हैं। एक ऑइंटमेंट वो होता है जिससे मुंह थोड़ा सुन्न हो जाता है, जिससे आप खा पी सकें। कुछ ऑइंटमेंट ऐसे होते हैं जो छाले को हेल्प करने में, हील करने में हेल्प करते हैं। इसके अलावा माउथ वॉशेज़ होते हैं, ओरल रिंसेज होते हैं जो आप करते रहेंगे। मल्टीविटामिन, आयरन, अगर लगता है कि इनकी डेफिशिएंसी से छाले हो रहे हैं तो वो दवाइयाँ दी जाती हैं आपको, एंटी एलर्जिक दिए जाते हैं आपको, और मोस्ट लाइकली इन सब से बात बन जाती है। बट अगर इनसे बात नहीं बन रही है और बायोप्सी में कुछ अदरवाइज प्रूव होता है, कुछ हमें कैंसर या कोई कोई अलग बीमारी का डाउट होने लगता है, तो फिर उसका इलाज उस तरीके से किया जाता है। कई बार छालों की होने की वजह से गले में आपके गांठें भी आ सकती हैं। हो सकता है पेशेंट को साथ में गांठें भी फील हो, और अगर इस तरह का सिम्टम है तो आप इसको इग्नोर ना करें, तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें as soon as possible. I hope आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, और अगर आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.